अगर आप टैरो में, Occultt में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए, अगर आप व्हाट्सएप करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा क्योंकि कॉल्स एट टाइम्स मिस हो जाती हैं, लेकिन व्हाट्सएप आप करते हैं तो आपको जवाब ज़रूर मिलता है। और अगर आपका टैरो Occultt में बहुत इंटरेस्ट है लेकिन अभी आप सीखने के मूड में नहीं हैं, आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेगी। और इन दोनों के ही लिंक्स यानी कि टैरो सर्टिफिकेशन और वेबिनार के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए जून 2024 की लव Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि जून मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, फाइनली अगेन जून मंथ में आप दोनों के बीच में क्या रह रहा है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जून मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि जून 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जून मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टेन ऑफ वॉन्ड्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर जून स्टार्टिंग में एक प्रेशर, एक टेंशन, एक स्ट्रेस आप महसूस कर रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी टेंशन और स्ट्रेस से ज़्यादा एक प्रेशर, एक बर्डन आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, इसके लिए सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन डीपर लेवल के लिए फीमेल रनिंग का कार्ड कहता है या तो जो भी फीमेल हैं इस Relationship में वो चीज़ों से एस्केप कर रही हैं, अपफ्रंट होकर चीज़ों को नहीं डील कर रही हैं, थोड़ा सा एक you know चीज़ों से भाग रही हैं, या फिर ये कार्ड आपके लिए है तो हो सकता है लिब्रास आप ही you know relationship से या किसी चीज़ से भाग रहे हैं। अब देखिए, अगेन कहूँगी ये सबके लिए डिफ़र करेगा। कभी-कभी होता है हम अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशन से भाग रहे होते हैं, हम एक्सेप्ट नहीं करते हैं। कभी-कभी होता है हम प्रॉब्लम से भाग रहे होते हैं। और फिर से देखिए, जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा किसी भी चीज़ से किसी लेवल पे भागते हुए दिख रहे हैं। और देखिए, इसके लिए फिर से सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पे सकर फॉर यू का कार्ड कहता है कि आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इस Relationship की वजह से आपकी एनर्जीज ड्रेन हो रही हैं, कहीं बहुत ज़्यादा यू नो आपकी एनर्जीज एग्जॉस्ट हो रही हैं। और यहाँ पे देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है शायद इसीलिए आप एक कंपेनियनशिप अपने Partner के साथ चाह तो रहे हैं, उनका साथ चाह तो रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है मैरिज, एंगेजमेंट, लिव इन, आप अगेन मैं कहूँगी चाह तो रहे हैं, लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, क्योंकि फिर से डीपर लेवल के लिए सकर फॉर यू का कार्ड कहता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई ये Relationship आपकी एनर्जीज को ड्रेन कर रहा है, आपको किसी लेवल पे सक कर रहा है, आपको कहीं you know बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट कर रहा है। और यहाँ पे देखिए हार्ड टू फिगर आउट का कार्ड कहता है कि शायद आप कुछ चीज़ों को समझ नहीं पा रहे हैं, कुछ चीज़ों को अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए कहीं एक कंपेनियनशिप भी आप चाह रहे हैं और कहीं चीज़ों से भाग भी रहे हैं और साथ में कहीं बहुत एग्जॉस्टेड भी आप महसूस कर रहे हैं। और आप फिर से मैं कहूँगी शायद चीज़ों को फिगर आउट नहीं कर पा रहे हैं कि कैसे आप इन्हीं सब चीज़ों को डील करें, कैसे इन चीज़ों को सॉल्व करें, क्या आपके लिए राइट कोर्स ऑफ एक्शन होगा, क्या आपको इस सिचुएशन में करना चाहिए। और नाइन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि जो भी आप महसूस कर रहे हो, जो भी इस Relationship में हो रहा हो, बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक मिसिंग फीलिंग भी रह रही है। और देखिए यहाँ पर बहुत ही सारे रीजंस अभी मैंने आपको बताए, तो इसी तरीके की एनर्जीज़ की वजह से अगेन एक प्यार मोहब्बत महसूस करने के बावजूद आपको कहीं ऐसा लगता है कि आपके Partner वो विश हैं आपके लिए जो आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आप एक मिसिंग फीलिंग महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे लवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड, बहुत एक you know deep connect वो आपसे महसूस कर रहे हैं। कुछ लिब्रास के Partner के लिए लिटरली हो सकता है कि उनको ऐसा लग रहा है कि आप उनके सोलमेट हैं, आप उनके Twin flame हैं, लेकिन इसके बावजूद भी कहीं देखिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि एक बोर्डम, एक मोनोटनस सी एनर्जीज उनकी तरफ से रह सकती हैं। या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि कहीं वो उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, लिटरली विड्रॉ कर रहे हैं, एक बैक सीट ले रहे हैं। एंड यहाँ पे डिस्टेंस का कार्ड कहता है या तो इसकी वजह से एक डिस्टेंस उनकी तरफ से इस Relationship में आ रहा है, या फिर एक डिस्टेंस वो जानबूझ के क्रिएट करना चाह रहे हैं और इसीलिए कहीं उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। अफेयर्स कनेक्शन का कार्ड कहता है कि वो और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, कनेक्ट करना चाह रहे हैं और कहीं सोशल मीडिया पे ज़्यादा you know बाकी लोगों के साथ कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। एंड कहीं एंड जून के लिए यहाँ पर options and seven of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत कंफ्यूज होते हुए दिख रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें उनके माइंड में चल रही हैं। हो सकता है उनको कोई डिसीजन लेना है, चॉइस लेनी है, डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके अलावा और भी अपने ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर रहे हैं और भी लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए अफेयर्स कनेक्शंस के कार्ड में बहुत क्लियरली हमने देखा कि वो और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं और कहीं ऑप्शंस का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म करता है।
तो देखिए कहीं अगेन कहूँगी आपके अलावा और चीज़ों पे भी फोकस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि किसी थर्ड पार्टी पे वो फोकस कर रहे हैं, उनका काम हो सकता है, उनकी फैमिली हो सकती है, प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है, वो खुद हो सकते हैं। अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है जिस पे आपके अलावा वो फोकस कर रहे हैं। इनफैक्ट बहुत सारी चीज़ें हो सकता है उनकी लाइफ में चल रही हों और कहीं वो एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ पे इस Relationship पे उस तरीके से फोकस कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं। और अब देखते हैं कि जून मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जून स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे चेंजिंग का कार्ड कहता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके के चेंजेस इस Relationship में आ रहे हैं। अब फिर से देखिए जनरल रीडिंग है, ये चेंजेस सब लिब्राज और उनके Partner के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए पॉजिटिव कर, होंगे चेंजेस, कुछ के लिए नेगेटिव होंगे। एंड चेंजिंग के ऊपर एस ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए अपनी पर्सनल लाइफ में हो सकता है एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं, कुछ के लिए Relationship से रिलेटेड हो सकता है और बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक तरीके से आप लोग एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। इसी से ही रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं। यानी कि अगेन मैं कहूँगी कॉन्क्रीट लेवल पे, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक लेवल पे चीज़ों को नए सिरे से स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं। And multifaceted and three of coins reverse के कार्ड्स कहते हैं अगेन बहुत सारी चीज़ों में शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इन्वॉल्व हैं और आपके Partner के लिए तो हमने लिटरली देखा ही कि बहुत सारी चीज़ें उनकी लाइफ में या फिर उनके माइंड में चल रही हैं। और देखिए मल्टीफेसेट का कार्ड एक और चीज़ कहता है कि शायद you know situation के हिसाब से आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रंग बदल रहे हैं, चेहरा बदल रहे हैं। कहते हैं ना एक चेहरे पे कई चेहरे लगा लेते हैं लोग, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और थ्री ऑफ कॉइन्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि फिर से देखिए आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस Relationship के अलावा और भी चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं। और मैंने आपके Partner के लिए अभी क्लियरली बताया तो आपके Partner की एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं क्योंकि जनरल रीडिंग है तो किसी की भी हो सकती हैं आप दोनों में से। और कहीं वर्क, प्रोफेशन, करियर आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक के लिए काफ़ी अहम रह रहा है, उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। एंड एंड जून के लिए जस्टिस आई कैंडी के कार्ड कहते हैं कि बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं। कोई डिसीजन, कोई चॉइस हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक लेना चाह रहे हैं। अगेन उसके प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए दिख रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए आई कैंडी का कार्ड कहता है कि सुपरफिशियल लेवल पे चीज़ें आप दोनों के बीच में हो रही हैं, लेकिन कहीं एक गहराई, कहीं एक डेप्थ मिसिंग रहती हुई दिख रही है। और देखिए जस्टिस का कार्ड भी कहीं इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि सिर्फ करने के लिए चीज़ें कर रहे हैं। जैसे होता है ना कि for the sake of it हम कह देते हैं, for the sake of it हम कर देते हैं, या फिर हम टेक्निकली राइट होने के लिए कुछ चीज़ें कर देते हैं।
कि हमें कोई पिन पॉइंट नहीं कर सकता कि भाई आपने मुझे कॉल नहीं किया या आपने मुझसे बात नहीं करी, लेकिन कहीं डीपर लेवल के लिए वो इमोशन मिसिंग होती है, वो फीलिंग मिसिंग होती है, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज एंड ऑफ जून या फिर जून मंथ में रह सकती हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए जून 2024 की लव टैरो रीडिंग। ओवरऑल के लिए देखिए कुछ बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, लेकिन मैंने हमेशा आपसे कहा है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है। इस रीडिंग से गाइडेंस लेके कैसे आप जून मंथ को बेहतर कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें। आप कभी भी किसी भी टैरो रीडिंग को लिटरली ना लें, क्योंकि जैसी आपकी अभी एनर्जीज़ हैं वैसे ही जून मंथ की एनर्जीज़ रहेंगी। और अगर आपको जून मंथ की एनर्जीज़ नहीं ठीक लग रही हैं, आप करंट सिचुएशन में चेंजेस लाके जून मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो लिब्राज, अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे बताएं।